पोषण। जीवन के लिए भोजन अनिवार्य है, क्योंकि जीवित रहने के लिए आवश्यक सभी तत्व या पदार्थ भोजन से ही प्राप्त होते हैं। भोजन भिन्न भिन्न स्रोतों से प्राप्त किए गए पदार्थों का मिला जुला रूप है, जिसे खाकर कोई जीवधारी जीवित और क्रियाशील रहता है। भोजन में कुछ ऐसे तत्व अथवा पदार्थ पाए जाते हैं जो जीवधारियों की शरीर रचना, टूट-फूट की मरम्मत, ऊर्जा उत्पादन, वृद्धि और विकास के लिए ज़रूरी होते हैं। ऐसे तत्वों या पदार्थों को पोषक तत्व या पोषक पदार्थ कहते हैं। इस प्रकार स्पष्ट है कि पोषण बहुत सी जटिल, जैविक, रासायनिक क्रियाओं का एक सम्मिलित रूप है, जिससे शरीर की रचना, टूट-फूट की मरम्मत, ऊर्जा उत्पादन, बुद्धि तथा विकास होता है। स्वपोषी पोषण। जीव जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, स्वपोषी कहलाते हैं। हरे पौधे अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं, अतः ये स्वपोषी कहलाते हैं। स्वपोषी जीव प्रकाश संश्लेषण द्वारा कार्बन तथा ऊर्जा की आवश्यकताएँ पूरी करते हैं। प्रकाश संश्लेषण पौधों की एक ऐसी शरीर प्रक्रिया है जिसमें पर्ण रहित एवं सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल संयोग कर शर्करा यानी कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं। जो जीव अकार्बनिक स्रोतों से कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल के रूप में सरल पदार्थ प्राप्त करते हैं, इन्हें स्वपोषी कहा जाता है। इसके अंतर्गत सभी हरे पौधे तथा कुछ जीवाणु आते हैं। हरित लवक की संरचना। पत्तियों का परिरंभ प्रकाश संश्लेषण का क्षेत्र है। यह अधिचर्म यानी ऊपरी बाह्य त्वचा के ठीक नीचे होता है। इसमें हरित लवक होते हैं। ग्लूकोज पत्ती की कोशिकाओं से फ्लोएम द्वारा पौधों के पूरे शरीर में वितरित हो जाता है। रंध्र पत्ती की सतह पर सूक्ष्म छिद्र होते हैं। प्रकाश संश्लेषण के लिए गैसों का अधिकांश आदान प्रदान इन्हीं छिद्रों के द्वारा होता है। इन रंध्रों से पर्याप्त मात्रा में जल की भी हानि होती है। इसलिए जब प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता नहीं होती, तब पौधा इन छिद्रों को बंद कर लेता है। छिद्रों का खुलना एवं बंद होना द्वार कोशिकाओं के कारण होता है। द्वार कोशिकाओं में जब जल अंदर जाता है तो वे फूल जाती हैं और रंध्र का छिद्र खुल जाता है। इसी प्रकार जब द्वार कोशिकाएँ सिकुड़ती हैं तो छिद्र बंद हो जाता है। अब हम जान चुके हैं कि स्वपोषी जीव अपनी ऊर्जा आवश्यकता की पूर्ति किस प्रकार करते हैं।
प्रकाश संश्लेषण का क्षेत्र। प्रकाश संश्लेषण पौधों की ऐसी शरीर प्रक्रिया है जिसमें पर्ण रहित एवं सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल संयोग कर शर्करा यानी कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं। इस प्रक्रम में स्वपोषी बाहर से लिए गए पदार्थों को संचित ऊर्जा के रूप में परिवर्तित करते हैं। कार्बोहाइड्रेट से पौधे में ऊर्जा मिलती है। प्रकाश संश्लेषण के दौरान निम्नलिखित घटनाएँ होती हैं। क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा को अवशोषित करना, प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित करना, जल अणुओं का हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन में अपघटन, कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट में अपचयन। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को निम्न रासायनिक समीकरण द्वारा प्रदर्शित करते हैं। 6CO2 plus 12 H2O सूर्य का प्रकाश क्लोरोफिल C6H12O6 plus 6O2 plus 6H2O। प्रकाश संश्लेषण की विधि। रंध्र पत्ती की सतह पर सूक्ष्म छिद्र होते हैं। इन रंध्रों से पर्याप्त मात्रा में जल की भी हानि होती है। छिद्रों का खुलना एवं बंद होना द्वार कोशिकाओं के कारण होता है। द्वार कोशिकाओं में जब जल अंदर जाता है तो वे फूल जाती हैं और रंध्र का छिद्र खुल जाता है। इसी प्रकार जब द्वार कोशिकाएँ सिकुड़ती हैं तो छिद्र बंद हो जाता है। हरे पौधे प्रकाश संश्लेषण में बाहर से लिए गए पदार्थों को संचित ऊर्जा के रूप में परिवर्तित करते हैं। कार्बोहाइड्रेट से पौधों में ऊर्जा मिलती है। जो कार्बोहाइड्रेट तुरंत प्रयुक्त नहीं होते हैं, उन्हें मंड के रूप में संचित कर लिया जाता है। विषमपोषी पोषण। कुछ जीव अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते, बल्कि भोजन के लिए पौधों या जंतुओं पर निर्भर रहते हैं। पोषण प्राप्त करने की इस विधि को विषमपोषीय पोषण एवं ऐसे जीवों को विषमपोषी कहते हैं। जीवाणु, कवक एवं परजीवी विषमपोषी है। अमीबा एक कोशीय जीव है। यह सतह से उंगली नुमा अस्थायी प्रवर्ध की मदद से भोजन ग्रहण करता है। ये प्रवर्ध भोजन के कणों को घेर लेते हैं तथा संगलित होकर खाद्य रिक्तिका बनाते हैं। खाद्य रिक्तिका के अंदर जटिल पदार्थों का विघटन सरल पदार्थों में किया जाता है और वे कोशिका द्रव्य में विस्तृत हो जाते हैं। बचे हुए अपच पदार्थ कोशिका की सतह द्वारा बाहर निकाल दिए जाते हैं। पैरामीशियम भी एक कोशिकीय जीव है। इसकी कोशिका का एक निश्चित आकार होता है तथा भोजन एक विशेष स्थान से ही ग्रहण किया जाता है। भोजन इस स्थान तक पक्षमाभ की गति द्वारा पहुँचाया जाता है।
भोजन ग्रहण करने की विधि। प्रत्येक जीव अपने पर्यावरण के लिए अनुकूलित होता है। भोजन के स्वरूप एवं उपलब्धता के आधार पर पोषण की विधि विभिन्न प्रकार की हो सकती है। इसके अतिरिक्त यह जीव के भोजन ग्रहण करने के ढंग पर भी निर्भर करती है। जीवों द्वारा भोजन ग्रहण करने और उसके उपयोग की अनेक युक्तियाँ हैं। कुछ जीव भोज्य पदार्थों का विघटन शरीर के बाहर करने के उपरांत उसका अवशोषण करते हैं। विभिन्न जीवों में पाचन तंत्र भिन्न होता है। इसका कारण भोजन और उसके अंतग्रहण की विधि का भिन्न होना है। अकोशिकीय जीवों में भोजन संपूर्ण सतह से लिया जा सकता है, परंतु जीव की जटिलता बढ़ने के साथ साथ विभिन्न कार्य करने वाले अंग विशिष्ट हो जाते हैं। परजीवी पोषण। फफूंदी, यीस्ट तथा मशरूम, कवक आदि परजीवी पोषण के उदाहरण हैं। कुछ जीव जैसे किलनी, जूं, लीच, फीताकृमि आदि पौधों और जंतुओं को बिना मारे उनसे पोषण प्राप्त करते हैं। विषमपोषी जीव जैव उत्प्रेरक यानी एंजाइम की सहायता से सरल पदार्थों में खंडित कर उसका उपयोग अपने समारक्षण तथा वृद्धि के लिए करते हैं। अतः विषमपोषी जीव उत्तरजीविता के लिए प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से स्वपोषी पर आश्रित रहते हैं। इसके अंतर्गत मुख्य रूप से जंतु तथा कवक आते हैं। मनुष्य के पोषण। मनुष्य में पोषण भोजन से प्राप्त होता है। भोजन में मुख्य रूप से कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, खनिज लवण, विटामिन एवं जल होते हैं। कार्बोहाइड्रेट एवं वसा शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं। प्रोटीन शरीर की टूटी फूटी कोशिकाओं की मरम्मत करता है। खनिज लवण एवं विटामिन शरीर की जैविक क्रियाओं के संचालन तथा रोगों से बचाव के लिए प्रतिरोधी क्षमता प्रदान करते हैं। शरीर में खनिज लवण, विटामिन एवं जल का सुलभता से अवशोषण हो जाता है। किंतु प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट एवं वसा जटिल कार्बनिक पदार्थ हैं, अतः शरीर इन्हें मूल रूप में ग्रहण नहीं कर पाता है। इन पोषक तत्वों के सरलीकरण की क्रिया पाचन नाल में यांत्रिक एवं जैव रासायनिक अभिक्रियाओं द्वारा होती है। इसमें होने वाली अभिक्रियाओं को पाचन कहते हैं। पाचन के फलस्वरूप निर्मित सरल पदार्थों का अवशोषण कर उन्हें शरीर की विभिन्न कोशिकाओं में वितरित कर दिया जाता है। मनुष्य का आहार नाल।
मनुष्य के पाचन की प्रक्रिया में आहार नाल और पाचन ग्रंथियाँ भाग लेती हैं। आहार नाल। आहार नाल विभिन्न मोटाई की लगभग 10 मीटर लंबी एवं टेढ़ी मेढ़ी नली है, जिसका विस्तार मुँह से लेकर मल द्वार तक होता है। मुख गुहा, ग्रास नली, अमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत एवं मलाशय आहार नाल के भिन्न भिन्न भाग हैं। मुख गुहा, यह आहार नाल का सबसे अग्र भाग है। इसमें चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं। दांतों द्वारा भोजन को कुतरने एवं चबाने का काम होता है। जीभ भोजन को दांतों से चबाने एवं पीसने में सहायता करती है। ग्रास नली। मुख गुहा एक संकीर्ण नली में खुलती है, जिसे ग्रास नली कहते हैं। यह मुख्य गुहा एवं अमाशय को जोड़ने वाली एक नली है। अमाशय। ग्रास नली एक चौड़ी थैली में खुलती है, जिसे आमाशय कहते हैं। आमाशय का पिछला सिरा एक लंबी एवं कुंडलित नली में मिलता है, जिसे अंतड़ी कहते हैं। आंत दो भागों में विभक्त होती है। क, ऊपर वाले भाग को छोटी आंत और नीचे वाले भाग को बड़ी आंत कहा जाता है। छोटी आंत का वह सिरा जो आमाशय से जुड़ा रहता है, ग्रहणी कहलाता है। छोटी आंत के निचले भाग को इलियम कहते हैं। इलियम बड़ी आंत में खुलता है। बड़ी आंत मलाशय से जुड़ा होता है। बड़ी आंत के अग्र भाग को सीकम कहते हैं। सीकम के निचले भाग से औसतन 8.5 सेंटीमीटर लंबी अंध नली निकलती है, जिसे कृमि रूप परिशेषिका कहते हैं। यह एक अवशेषांग है। पाचन ग्रंथियाँ। आहार नाल से संबंधित अनेक पाचन ग्रंथियाँ पाई जाती हैं, जो पाचन की क्रिया के लिए आवश्यक पाचन रस स्रवित करती हैं। पाचन ग्रंथियाँ निम्नलिखित हैं। लार ग्रंथियाँ। ये मुख गुहा में पाई जाने वाली ग्रंथियाँ हैं, जो टाइलिन तथा म्यूसिन नामक रस स्रावित करती हैं। जठर ग्रंथियाँ। ये ग्रंथियाँ आमाशय की भित्ति में पाई जाती हैं। इससे निकलने वाले जठर रस आमाशय में आने वाले भोजन में मिलकर पाचन की क्रिया में सहायता करता है। यकृत। यह मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, जो उदर गुहा के ऊपरी भाग में स्थित होती है। यह गहरे घूसर रंग की होती है।
यह एक खांच द्वारा दो खंडों में विभक्त होती है। इसके निचले भाग में एक छोटी थैली होती है, जिसे पित्ताशय कहते हैं। यकृत के विभिन्न भागों से अनेक नलिकाएँ पित्ताशय में खुलती हैं। यकृत द्वारा रिसावित पित्त इस थैली में संचित रहता है। पित्ताशय एक नली द्वारा छोटी आंत में खुलता है। पित्ताशय से आने वाला पित्त छोटी आंत की पाचन क्रिया को तीव्र कर देता है। अग्नाशय। यह शरीर की दूसरी बड़ी ग्रंथि है। यह अग्न्याशयिक रस रिसावित करती है। यह रस एक नलिका द्वारा पक्वाशय में आता है। अग्नाशयिक रस स्वच्छ क्षारीय द्रव है, जिसमें मुख्य रूप से एमाइलेज, ट्रिप्सिन, लाइपेज आदि एंजाइम पाए जाते हैं। अग्नाशय के मध्य में एक विशेष प्रकार की कोशिकाओं का समूह होता है। इसे लैंगरहेंस की द्वीपिका कहते हैं। यह इंसुलिन नामक हार्मोन रिसावित करती है, जो रक्त में शर्करा की मात्रा को नियंत्रित रखता है। पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन का रिसाव नहीं होने से रक्त में शर्करा की मात्रा बढ़ जाती है और मनुष्य मधुमेह नामक रोग से ग्रसित हो जाता है। मनुष्य में भोजन का पाचन। मुख गुहा में पाचन। मुख गुहा में पाए जाने वाली लार ग्रंथियों से रिसावित लार भोजन में मिलकर इसे नर्म बना देता है। लार की म्यूसिन भोजन को लसदार बना देता है। टायलिन अथवा एमाइलेज मंड को सरल शर्करा में बदल देता है, इसीलिए रोटी खाने में मीठी लगती है। लार से युक्त भोजन ग्रास नली से होकर आमाशय में पहुँचता है। ग्रास नली में पाचन की क्रिया नहीं होती है। आमाशय में भोजन के पहुँचते ही आमाशय की भित्ति से रिसावित गैस्ट्रिन नामक हार्मोन आमाशय ग्रंथियों को सक्रिय कर देता है और जठर ग्रंथियाँ जठर रस रिसावित करती हैं। जठर रस में लगभग 90 प्रतिशत जल, 0.5 प्रतिशत हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी HCl, pepsinogen, rennin तथा गैस्ट्रिक लाइपेज नामक एंजाइम पाए जाते हैं। आमाशय में पाचन। HCl भोजन के साथ आने वाले जीवाणुओं को नष्ट कर देता है और भोजन को सड़ने से बचाता है। HCl ptyalin के प्रभाव को निष्क्रिय कर देता है और भोजन को सड़ने से बचाता है। HCl ptyalin के प्रभाव को निष्क्रिय कर देता है तथा रेनिन एवं पेप्सिनोजेन को सक्रिय बना देता है।
पेप्सिन प्रोटीन को पेप्टोन्स एवं प्रोटियोजेज में बदल देता है। रेनिन दूध का थक्का बनाने का कार्य करता है। लाइपेज वसा को वसीय अम्ल तथा ग्लिसरॉल में बदल देता है। पाचन के बाद आमाशय में भोजन गाढ़ा हो जाता है, जिसे काइम कहते हैं। काइम पाइलोरिक छिद्र से होकर पक्वाशय में पहुँचता है। भोजन के छोटी आंत में पहुँचने पर इसकी भित्ति कोलेस्टोकाइनिन एवं सिक्रीटिन नामक हार्मोन रिसावित करती है। कोलेस्टोकाइनिन पित्ताशय को सक्रिय कर पित्त रस रिसावित करने के लिए प्रेरित करता है। सिक्रीटन अग्नाशय को अग्नाशयिक रस रिसावित करने के लिए प्रेरित करता है। ठीक इसी समय आंत ग्रंथियाँ, जिसे क्रिप्टस ऑफ़ लिवर कुहन भी कहा जाता है, उत्तेजित होकर आंत्र रस रिसावित करती हैं। आंत्र रस को सक्कस एंटीरिकस भी कहा जाता है। इस प्रकार पक्वाशय में पित्तरस तथा सक्कस एंटीरिकस भोजन से भली भांति मिल जाते हैं। अग्नाशयिक रस स्वच्छ क्षारीय द्रव है। इसमें एमाइलेज, माल्टेज, ट्रिप्सिन एवं लाइपेज एंजाइम पाए जाते हैं। एमाइलेज एवं माल्टेज कार्बोहाइड्रेट को पचाता है। ट्रिप्सिन प्रोटीन को पचाता है, जबकि लाइपेज वसा को पचाता है। सक्कस एंटीरिकस से रिसावित उत्तेजक एंट्रोकाइनेज अक्रिय ट्रिप्सिनोजेन को सक्रिय ट्रिप्सिन में बदल देता है। छोटी आंत में पाचन। छोटी आंत से रिसावित होने वाले प्रमुख एंजाइम हैं पेप्टिडेजेज, लाइपेज, माल्टेज, इन्वर्टेज एवं लैक्टेज। पेप्टिडेजेज पेप्टोन्स को अमीनो अम्ल में, लाइपेज पायस्कृत वसा को वसा अम्ल एवं ग्लिसरॉल में, माल्टेज माल्टेज को ग्लूकोज में, इन्वर्टेज सुक्रोज को ग्लूकोज एवं फ्रुक्टोज में तथा लैक्टेज लैक्टोज को ग्लूकोज एवं ग्लैक्टोज में बदल देता है। अवशोषण। पचे हुए भोजन का अवशोषण छोटी आंत के इलियम में होता है। इलियम की भीतरी भत्ती से उंगली सदृश प्रवर्ध निकले रहते हैं, जिसे अंकुर कहते हैं। अंकुर में रक्त एवं लसिका वाहिकाओं के जाल बिछे होते हैं। सरलीकृत भोजन, अमीनो अम्ल, ग्लूकोज एवं अन्य सरल शर्करा, लवण आदि अवशोषित होकर अंकुर की रक्त वाहिकाओं से होकर रक्त में मिल जाते हैं। वसा अम्ल तथा ग्लिसरॉल का अवशोषण लसिका वाहिकाओं द्वारा होता है।
स्वांगीकरण। अवशोषित भोजन से कोशिकाओं द्वारा नए जीव द्रव्य का संश्लेषण, जटिल कार्बनिक पदार्थों का निर्माण, ऊर्जा उत्पादन आदि प्रक्रियाएँ स्वांगीकरण के अंतर्गत आती हैं। अवशोषण के बाद अमीनो अम्ल एवं सरल शर्करा रक्त परिसंचरण तंत्र द्वारा यकृत में आते हैं। इसके बाद ये पोषक तत्व हृदय होते हुए शरीर के विभिन्न कोशिकाओं में वितरित कर दिए जाते हैं। अमीनो अम्ल का उपयोग जीव द्रव्य के निर्माण में होता है। आवश्यकता से अधिक अमीनो अम्ल यकृत द्वारा अमोनिया और यूरिया में परिणत कर दिया जाता है। आवश्यकता से अधिक शर्करा जटिल शर्करा ग्लाइकोजन के रूप में यकृत की कोशिकाओं में संचित हो जाती है। जब कभी शरीर में शर्करा की कमी होती है तो यही ग्लाइकोजन पुनः विखंडित होकर सरल शर्करा की कमी को पूरा करता है। बहिष्क्षेपण। भोजन के पाचन एवं अवशोषण के बाद अवांछित शेष पदार्थ यानी बिना पचा भोजन बहिदांत्र में भेज दिया जाता है, जहां अधिसंख्य दीर्घ रोम इस पदार्थ में से जल का अवशोषण कर लेते हैं। अन्य पदार्थ गुदा द्वारा शरीर के बाहर कर दिया जाता है। इस वर्ज्य पदार्थ का बहिष्क्षेपण गुदा अवरोधनी द्वारा नियंत्रित किया जाता है। उत्सर्जन। पौधों एवं जंतुओं के शरीर में उपापचय की क्रियाओं के फलस्वरूप अपिष्ट पदार्थ बनते हैं। ये विषैले होते हैं, अतः इनका शरीर से लगातार निष्कासन आवश्यक है। शरीर से अपिष्ट पदार्थों के निष्कासन की क्रिया को उत्सर्जन कहते हैं। विभिन्न जंतु इसके लिए विविध युक्तियां अपनाते हैं। बहुत से एक कोशिकीय जीव इन अपिष्टों को शरीर की सतह से जल में विसरित कर देते हैं। जटिल बहुकोशिकीय जीव इस कार्य को पूरा करने के लिए विशिष्ट अंगों का उपयोग करते हैं। मानव में उत्सर्जन। मानव के उत्सर्जन तंत्र में एक जोड़ा वृक्क, एक मूत्रवाहिनी, एक मूत्राशय तथा एक मूत्रमार्ग होता है। वृक्क उदर में रीढ़ की हड्डी के दोनों ओर स्थित होते हैं। वृक्क में मूत्र बनने के बाद मूत्रवाहिनी में होता हुआ मूत्राशय में आ जाता है तथा यहां तब तक एकत्र रहता है जब तक मूत्र मार्ग से यह निकल नहीं जाता है। नेफ्रॉन। मूत्र बनने का उद्देश्य रुधिर से वर्ज्य पदार्थों को छानकर बाहर करना है। फुफ्फुस में कार्बन डाइऑक्साइड रुधिर से अलग हो जाती है, जबकि नाइट्रोजनी वर्ज्य पदार्थ जैसे यूरिया या यूरिक अम्ल वृक्क में रुधिर से अलग कर लिए जाते हैं। वृक्क में आधारी निस्यंदक एकक फुफ्फुस की तरह ही बहुत पतली भित्ति वाली रुधिर कोशिकाओं का गुच्छा होता है।
वृकक में प्रत्येक कोशिका गुच्छा एक नलिका के कप के आकार के सिरे के अंदर होता है। यह नलिका छने हुए मूत्र को एकत्र करती है। प्रत्येक वृकक के अंदर लगभग एक लाख तीस हज़ार सूक्ष्म कुंडलित छन्नियाँ, यानी निसंदेह एकक पाई जाती हैं, जिन्हें वृककाणु कहते हैं। नेफ्रॉन वृकक की कार्यात्मक इकाई है। यह अपिष्ट पदार्थों को रक्त से पृथक करने का कार्य करता है। नेफ्रॉन आपस में निकटता से समायोजित रहते हैं। वृकक में मूत्र निर्माण। कुंडलित नलिका द्वारा लगभग 90 प्रतिशत जल, अधिकांश खनिज लवण, ग्लूकोज आदि अवशोषित होकर रक्त में पुनः चले जाते हैं। अल्ट्राफिल्ट्रेशन की प्रक्रिया के बाद भी रक्त में अल्प मात्रा में अपशिष्ट पदार्थ बचे रह जाते हैं। इन पदार्थों का निष्कासन अपवाही धमनिका द्वारा निर्मित कोशिकाओं के जाल से कुंडलित नालिका में रिस्वरण द्वारा किया जाता है। फिल्ट्रेट में जल, यूरिया, यूरिक अम्ल तथा कुछ लवण आदि पाए जाते हैं, जिसे मूत्र कहते हैं। मूत्र संग्राहक नलिका के माध्यम से प्लेविस में जमा होता है। प्लेविस से मूत्र मूत्रवाहिनी द्वारा मूत्राशय में जमा हो जाता है। मूत्राशय से मूत्र समय समय पर मूत्रमार्ग द्वारा निकलता रहता है। मूत्राशय पेशीय होता है, अतः यह तंत्रिका द्वारा नियंत्रित होता है। परिणाम स्वरूप हम प्राय मूत्र निकासी को नियंत्रित कर लेते हैं। कृत्रिम वृकक या अपोहन। असामान्य स्थिति में मनुष्य का वृकक कार्य करना बंद कर देता है। ऐसी स्थिति में शल्य चिकित्सक किसी स्वस्थ मनुष्य के शरीर से एक वृकक निकालकर रोगी के शरीर में प्रतिरोपित कर देते हैं। परंतु कभी-कभी स्वस्थ मनुष्य का वृकक उपलब्ध नहीं होने पर कृत्रिम वृकक का प्रयोग किया जाता है। कृत्रिम वृकक के प्रयोग करने में सेलोफेन नलिका को उपयोग में लाया जाता है। इसमें रोगी के रक्त को किसी एक धमनी द्वारा सेलोफेन नलिका में पंप कर दिया जाता है। यह सेलोफेन नलिका लवण के घोल में निलंबित रहती है। जब इस सेलोफेन नलिका द्वारा उच्च दाब पर रक्त प्रवाहित होता है, तब उसमें से आयन और उत्सर्जी पदार्थ के छोटे अणु लवण के घोल में पोहित हो जाते हैं। इस क्रिया को अपोहन या डायलिसिस कहते हैं। इस प्रकार रक्त के कई बार अपोहन होने के फलस्वरूप यह उत्सर्जी पदार्थों से मुक्त होकर शुद्ध हो जाता है। यही शुद्ध रक्त किसी शिरा के द्वारा रोगी के शरीर में भेज दिया जाता है। इस प्रकार एक कृत्रिम वृकक नाइट्रोजनी अपशिष्ट उत्पादों को रुधिर से अपोहन द्वारा निकालने की एक युक्ति है, यह वृक्क के कार्य के समान है, परंतु इसमें कोई पुनर्अवशोषण नहीं होता है। प्राय एक स्वस्थ वयस्क में प्रतिदिन 180 लीटर आरंभिक वृक्क में होता है। यद्यपि एक दिन में उत्सर्जित मूत्र का आयतन वास्तव में एक या दो लीटर है, क्योंकि शेष निसंदेह वृक्क नालिकाओं में पुनर्वशोषित हो जाता है। पौधों में उत्सर्जन। पादपों में भी बहुत से अपशिष्ट पदार्थ बनते हैं। ये पादपों की छाल, फल, बीज और पत्तियों द्वारा पौधों से अलग होते रहते हैं। पादपों में बनने वाले अपशिष्ट पदार्थ अग्रलिखित हैं। कार्बन डाइऑक्साइड। श्वसन के फलस्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है। यह रात्रि में वायुमंडल में उत्सर्जित होती है और दिन में प्राय प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए उपयोग में आ जाती है। खनिज लवण। आवश्यकता से अधिक खनिज लवण पौधे की पत्तियों में रवे के रूप में पाए जाते हैं, जैसे कैल्शियम कार्बोनेट के रवे बरगद एवं रबर की पत्तियों में मिलते हैं। कैल्शियम ऑक्सलेट के रवे प्याज के शल्क पत्र एवं जलकुंभी, कुमुदनी आदि जलीय पौधों में मिलते हैं। एथिलीन गैस, यह पके हुए फलों से गैस के रूप में उत्सर्जित होती है। वाष्पशील तेल, सुगंधित तेल नींबू जाति की पत्तियों एवं फलों के छिलके, यूकलिप्टस, लेवेंडर, लौंग के फूल, इलायची के बीज, चंदन की लकड़ी, तुलसी की पत्तियों में पाया जाता है। इनका उपयोग सेंट, सुगंधित तेल, साबुन, औषधियों के निर्माण एवं भोजन को सुगंधित करने में होता है। टैनिन, यह मुख्य रूप से बबूल एवं कत्था की छालों तथा हरे एवं बहेड़ा के फलों में पाया जाता है। चाय की पत्ती में भी टैनिन प्रचुर मात्रा में मिलता है। पेड़ से फलों एवं छाल के अलग होने से ये उत्सर्जित होते हैं। टैनिन का उपयोग चर्म उद्योग, वस्त्र रंगाई, औषधि एवं कत्था बनाने में होता है। रेजिन, ये गोंद के समान होते हैं परंतु ये सुगंधित होते हैं क्योंकि इनमें एरोमेटिक रसायन होते हैं। ये पाइनस, एबीस आदि वृक्षों के तनों से प्राप्त होते हैं। इसका उपयोग वार्निश बनाने तथा लकड़ी के उपस्करों की पॉलिश करने में होता है। लेटेक्स, यूफोर्बिया, बरगद, पीपल, रबर आदि में यह दूध के समान श्वेत, पोस्ता में पीला अथवा केला में जलवत पदार्थ के रूप में तने में पाया जाता है। रबर में लेक्टस से रबर का उत्पादन होता है।
एल्कोलाइड्स। ये नाइट्रोजन युक्त क्षारीय रसायन है जो पौधों के विभिन्न भागों में पाए जाते हैं। इनका उपयोग औषधि निर्माण में होता है। बहुत से पादप अभिष्ट उत्पाद कोशिकीय रिक्तिका में संचित रहते हैं। पौधों से गिरने वाली पत्तियों में भी अपिष्ट उत्पाद संचित रहते हैं। पादप भी कुछ अपिष्ट पदार्थों को अपने आसपास की मृदा में उत्सर्जित करते हैं। पादपों में खनिज लवणों तथा जल परिवहन की विधि। जाइलम उत्तक में जड़ों, तनों और पत्तियों की वाहनिकाएँ तथा वाहिकाएँ आपस में जुड़कर जल संवहन वाहिकाओं को एक सतत जाल बनाती हैं, जो पादप के सभी भागों से संबंध होता है। जल एवं उसमें घुलित लवणों का अवशोषण जड़ों के अधिचर्म में उत्पन्न मूल रोमों द्वारा परासरण विधि द्वारा होता है। जल मूल रोम से मूल उत्तक होता हुआ जाइलम तक पहुँचता है। जाइलम द्वारा जल को ऊँचे वृक्षों तक पहुँचाने में भौतिक बल की आवश्यकता होती है। यह भौतिक बल वाष्पोत्सर्जन क्रिया द्वारा उत्पन्न होता है। पत्तियों से वाष्पोत्सर्जन की क्रिया के कारण मेसोफिल कोशिकाओं में जल के अभाव की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। इस कमी को पूरा करने के लिए पत्ती की जाइलम कोशिकाओं से जल मेसोफिल की ओर निर्दिष्ट होती है। पत्ती के जाइलम में स्थित जल में तनाव उत्पन्न होता है, जो क्रमानुसार तने एवं जड़ों के जाइलम के जल पर पड़ता है। जड़ों के जाइलम से पत्तियों के जाइलम तक जल का सतत स्तंभ बना रहता है। ऐसे स्तंभ का कारण जल के अणुओं का संसंजक बल होता है, जिसके कारण जल के अणु एक साथ जुड़े रहते हैं। श्वसन। ऑक्सीजन ग्रहण करने एवं कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ने को श्वसन कहते हैं। जिन खाद्य पदार्थों का अंतर्ग्रहण पोषण प्रक्रम में होता है, कोशिकाएँ उनका उपयोग विभिन्न जैव प्रक्रम के लिए ऊर्जा प्रदान करने के लिए करती हैं। विभिन्न जीव इसे भिन्न विधियों द्वारा करते हैं। कुछ जीव ऑक्सीजन का उपभोग ग्लूकोज को पूर्णतः कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल में विखंडित करने के लिए करते हैं। कुछ अन्य जीव दूसरे पथ का उपयोग करते हैं जिसमें ऑक्सीजन प्रयुक्त नहीं होती है। वायवीय श्वसन। पायरुवेट का विखंडन ऑक्सीजन की उपस्थिति में माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। इस प्रक्रम में पायरुवेट विखंडित होकर कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल में परिणत हो जाता है। चूँकि यह प्रक्रम ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, अतः इसे वायवीय श्वसन कहते हैं। वायवीय श्वसन में ऊर्जा का मोचन अवायवीय श्वसन की अपेक्षा बहुत अधिक होता है।
अवायवीय श्वसन। कुछ जीव दूसरे पथ का उपयोग करते हैं जिसमें ऑक्सीजन प्रयुक्त नहीं होती है। इन सभी अवस्थाओं में पहला चरण ग्लूकोज, एक छह कार्बन वाले अणु का पायरुवेट, तीन कार्बन वाले अणु में विखंडन होता है। यह प्रक्रम कोशिका द्रव्य में होता है। इसके पश्चात पायरुवेट इथेनॉल तथा कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। यह प्रक्रम किण्वन के समय यीस्ट में होता है। चूँकि यह प्रक्रम ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है, अतः इसे अवायवीय श्वसन कहते हैं। कभी-कभी जब हमारी पेशी कोशिकाओं में ऑक्सीजन का अभाव हो जाता है, तब पायरुवेट के विखंडन के लिए दूसरा पथ अपनाया जाता है। इस स्थिति में पायरुवेट एक अन्य तीन कार्बन वाले अणु लैक्टिक अम्ल में परिवर्तित हो जाता है। अचानक किसी क्रिया में होने से हमारी पेशियों में लैक्टिक अम्ल का निर्माण होना क्रैम्प का कारण होता है। लैक्टिक अम्ल का निर्माण कुछ जीवाणु द्वारा भी किया जाता है। शरीर सतह से श्वसन। क्लेमाइडोमोनास, यूग्लीना, अमीबा, पैरामीशियम आदि एक कोशिकीय जीव जल में घुलित ऑक्सीजन विसरण द्वारा ग्रहण करते हैं तथा कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। यही स्थिति जल निमग्न बहुकोशीय पौधों में देखने को मिलती है। जंतुओं में श्वसन अंग। बहुकोशिकीय जंतुओं के श्वसनांगों में कई प्रकार के अंग होते हैं। उदाहरण के लिए कशेरुकी जंतुओं में फेफड़े, मछलियों में गलफड़े एवं कीड़ों में श्वासनली तंत्र होते हैं। केंचुआ विसरण द्वारा अपनी त्वचा से ऑक्सीजन लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड विमुक्त करता है। मेंढक में फेफड़े होते हैं, फिर भी यह त्वक श्वसन एवं फुफ्फुसीय श्वसन करता है।
मनुष्य का श्वसन अंग। मनुष्य का श्वसनांग फेफड़ा है, लेकिन इससे जुड़े कई सहायक अंग हैं। श्वसन अंग नाक से आरंभ होता है और वायु प्रकोष्ठ में अंत होता है। मनुष्य में वायु शरीर के अंदर नासाद्वार द्वारा प्रवेश करती है। नासाद्वार द्वारा जाने वाली वायु मार्ग में उपस्थित महीन बालों द्वारा निस्संपन्दित हो जाती है, जिससे शरीर में जाने वाली वायु धूल तथा दूसरी अशुद्धियाँ रहित होती है। इस मार्ग में श्लेष्मा की परत होती है, जो इस प्रक्रम में सहायक होती है। यहाँ से वायु कंठ द्वारा फुफ्फुस में प्रवाहित होती है। कंठ में उपास्थि के वलय उपस्थित होते हैं, जो यह सुनिश्चित करते हैं कि वायु मार्ग निपतित ना हो। यह आगे चलकर दो भागों में विभक्त हो जाता है। प्रत्येक भाग, जिसे श्वास नली कहते हैं, एक एक फेफड़े में चला जाता है। श्वास नली पुनः श्वसन नलिका में विभक्त हो जाती है। फेफड़ा गुलाबी रंग की स्पंजी रचना है, जो लाखों वायु कुपिकाओं से बना होता है। दोनों फेफड़े एक दायां एवं एक बायां वक्ष गुहा में स्थित होते हैं। दोनों फेफड़े के लगभग बीच में हृदय स्थित होता है। श्वसन नलिका की अंतिम शाखा एक एक कुपिका में खुलती है। कुपिका की बाहरी भित्ति पर अतिसूक्ष्म रक्त कोशिका एवं कुपिका को विभाजित करती हुई एपिथेलियम कोशिका की द्विस्तरीय भित्ति होती है, जिससे गैसों का विनिमय होता है। मनुष्यों में श्वसन क्रिया। मनुष्यों में श्वसन की क्रिया विधि निम्न प्रकार से होती है। नंबर एक, श्वसन क्रिया या सांस लेना। हवा के फेफड़ों में प्रवेश करने तथा फेफड़े की हवा के बाहर आने को सामान्य भाषा में श्वसन या सांस लेना कहते हैं। हवा के इस प्रकार गतिमान होने में कई क्रियाएँ होती हैं। सर्वप्रथम आंत को हल्का दबाते हुए डायफ्राम नीचे दबता है। इस समय मांसपेशियों के संकुचन के कारण पसलियाँ ऊपर और बाहर की ओर गति करती हैं। इससे वक्ष गुहा का आयतन बढ़ जाता है। इस क्रिया में फेफड़े की हवा का दाब वायुमंडल की हवा के दाब से कम होता है। फलतः हवा फेफड़े में चली जाती है।
इसे अंत श्वसन कहते हैं। जब वक्ष गुहा का संकुचन होता है तो फेफड़े में हवा का दाब बढ़ जाता है और हवा बाहर निकल जाती है। इसे निश्वसन कहते हैं। नंबर दो, बाह्य श्वसन। श्वसन द्वारा ग्रहण की गई हवा की ऑक्सीजन कुपिका से विसरित होकर रक्त में पहुँचता है एवं रक्त का कार्बन डाइऑक्साइड विसरित होकर कुपिका में आता है। कुपिका में ऑक्सीजन का सांद्रण अधिक होता है और रक्त में कम। ठीक इसके विपरीत कार्बन डाइऑक्साइड की स्थिति होती है। इसी कारण सांस द्वारा ली गई एवं छोड़ी गई हवा के घटकों के अनुपात में अंतर होता है। नंबर तीन, आंतरिक श्वसन। यह पूरे शरीर में होता है। रक्त कोशिकाओं से ऑक्सीजन का कोशिकाओं में विसरण एवं कार्बन डाइऑक्साइड का कोशिकाओं से रक्त में विसरण को आंतरिक श्वसन कहते हैं। नंबर चार, कोशिका श्वसन। श्वसन की वे क्रियाएँ जो कोशिका द्रव्य एवं माइटोकॉन्ड्रिया में होती हैं और अंत में इलेक्ट्रॉन परिवहन तंत्र द्वारा ऊर्जा प्रदान करती हैं, कोशिका श्वसन कहलाती हैं। श्वास चक्र के समय जब वायु अंदर और बाहर होती है, फुफ्फुस सदैव वायु का अविष्ट आयतन रखते हैं, जिससे ऑक्सीजन के अवशोषण तथा कार्बन डाइऑक्साइड के मोचन के लिए पर्याप्त समय मिल जाता है। पादपों में परिवहन। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के कारण पत्तियों में दिन के समय वायुमंडल की तुलना में ऑक्सीजन की सांद्रता अधिक तथा श्वसन के कारण रात्रि में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता अधिक हो जाती है। ये दोनों गैसें पत्तियों की अंतरकोशीय स्थान से होकर विसरण द्वारा रंध्रों से वायुमंडल में आ जाते हैं। चूँकि ये दोनों गैसें आपस में प्रतिक्रिया नहीं करते, अतः दोनों स्वतंत्र रूप से विसरित होते हैं। पादपों में खनिज लवणों तथा जल का परिवहन। पौधों के लिए नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा दूसरे खनिज लवणों का अवशोषण जड़ों द्वारा किया जाता है। पादपों में जड़ों तथा पत्तियों के बीच अधिक दूरी होती है। तब पत्तियों में कच्ची सामग्री तथा जड़ों में ऊर्जा उपलब्ध कराने के लिए विसरण प्रक्रम पर्याप्त नहीं होगा। ऐसी स्थिति में परिवहन की एक सुदृढ़ प्रणाली की आवश्यकता होती है। पादप वहन तंत्र पत्तियों से भंडारित ऊर्जा युक्त पदार्थ तथा जड़ों से कच्ची सामग्री का वहन करता है। ये दोनों पथ स्वतंत्र संगठित चालन नलिकाओं से निर्मित होती हैं, जिनमें पहला जाइलम है, जो मृदा से प्राप्त जल और खनिज लवणों को वहन करता है, तथा दूसरा फ्लोएम है, जो पत्तियों से प्रकाश संश्लेषण द्वारा संश्लेषित उत्पाद को पौधों के अन्य भागों तक वहन करता है।
वाष्पोत्सर्जन। पौधों से वाष्प के रूप में जल नष्ट होने की क्रिया को वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। वाष्पोत्सर्जन मुख्यतः पत्तियों में पाए जाने वाले रंध्र द्वारा होता है। इन रंध्रों के खुलने एवं बंद होने की क्रिया का संचालन रक्षक कोशिकाएँ करती हैं। इसे रंध्र गति कहते हैं। रंध्र गति के कारण ही वाष्पोत्सर्जन होता है। रंध्र गति के लिए सूर्य का प्रकाश उत्तरदायी है। प्रकाश की उपस्थिति में मेसोफिल कोशिकाओं में प्रकाश संश्लेषण होता है, जिसमें अंतकोशिकीय स्थान से कार्बन डाइऑक्साइड हट जाता है। इससे रक्षक कोशिकाओं में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता यानी पीएच बढ़ जाती है। इस स्थिति में मंड का ग्लूकोज में बदलाव होता है। फलस्वरूप रक्षक कोशिकाओं में परासरण दाब बढ़ जाता है। इससे यह अपने सहायक एवं अधिचर्म की कोशिकाओं से जल लेकर स्विफ्ट हो जाता है। परिणामतः रंध्र खुल जाते हैं। विपरीत स्थिति आने पर ये रंध्र बंद हो जाते हैं। पादपों में जल परिवहन की विधि। वाष्पोत्सर्जन जल के अवशोषण एवं जड़ से पत्तियों तक जल तथा उसमें विलय खनिज लवणों के ऊपरमुखी गति में सहायक होता है। यह ताप के नियमन में भी सहायक है। जल के वहन में मूल दाब रात्रि के समय विशेष रूप से प्रभावी है। दिन में जब रंध्र खुले रहते हैं, तब वाष्पोत्सर्जन कर्षण जाइलम में जल की गति के लिए मुख्य प्रेरक बल होता है। प्रकाश संश्लेषण के विलय उत्पादों का वहन स्थानांतरण कहलाता है। यह संवहन उत्तक के फ्लोएम नामक भाग द्वारा होता है। प्रकाश संश्लेषण के उत्पादों के अलावा फ्लोएम अमीनो अम्ल तथा अन्य पदार्थों का भी परिवहन करता है। ये पदार्थ विशेष रूप से जड़ के भंडारण अंगों, फलों, बीजों तथा वृद्धि वाले अंगों में ले जाए जाते हैं। भोजन तथा अन्य पदार्थों का स्थानांतरण संलग्न साथी कोशिका की सहायता से ऊपरीमुखी तथा अधोमुखी दोनों दिशाओं में होता है। फ्लोएम द्वारा भोजन एवं दूसरे पदार्थों के स्थानांतरण में ऊर्जा की आवश्यकता होती है। सुक्रोज फ्लोएम उत्तक में एटीपी से प्राप्त ऊर्जा से स्थानांतरित होते हैं। यह उत्तक का परासरण दाब बढ़ा देता है, जिससे जल इसमें प्रवेश कर जाता है। यह दाब पदार्थों को फ्लोएम से उस उत्तक तक ले जाता है, जहाँ दाब कम होता है। यह फ्लोएम को पादप की आवश्यकता अनुसार पदार्थों का स्थानांतरण करता है। उदाहरण के लिए, वसंत में जड़ एवं तने के उत्तकों में भंडारित शर्करा का स्थानांतरण कलिकाओं में होता है, जिसे वृद्धि के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है।
जंतुओं में परिवहन। शरीर की प्रत्येक कोशिका को भोजन की आपूर्ति एवं उपजात के रूप में कोशिकाओं में निर्मित अपिष्ट के निष्कासन को वाहन कहते हैं। जंतुओं में भोजन के पाचन के बाद इसके तत्वों की शरीर की सभी कोशिकाओं की पूर्ति आवश्यक है। पौधों में भोजन का निर्माण प्रकाश संश्लेषण द्वारा होता है। शर्करा यानी भोजन का पौधों के प्रत्येक अंग जैसे मूल, तना, फूल, फल एवं बीज की कोशिकाओं में आपूर्ति होना आवश्यक है, जिससे श्वसन द्वारा ऊर्जा बन सके और कोशिकाएँ उपापचय की क्रियाएँ पूरी कर सकें। मानव में वहन। रुधिर भोजन, ऑक्सीजन तथा वर्ज्य पदार्थों का हमारे शरीर में वहन करता है। रुधिर एक तरल संयोजी उत्तक है। रुधिर में एक तरल माध्यम होता है जिसे प्लाज्मा कहते हैं। इसमें कोशिकाएँ निलंबित होती हैं। प्लाज्मा भोजन, कार्बन डाइऑक्साइड तथा नाइट्रोजनी वर्ज्य पदार्थ का विलीन रूप में वहन करता है। ऑक्सीजन को लाल रुधिर कोशिकाएँ ले जाती हैं। लवण का वहन भी रुधिर के द्वारा होता है। अतः हमें एक पंपन तंत्र की आवश्यकता है जो रुधिर को अंगों के आसपास धकेल सके। नलियों के एक परिपथ की आवश्यकता है जो रुधिर को सभी उत्तकों तक भेज सके तथा एक तंत्र की आवश्यकता है जो यह सुनिश्चित करे कि इस परिपथ में यदि कभी टूट फूट होती है तो उसकी मरम्मत हो सके। हमारा पंपन यंत्र हृदय। हृदय मनुष्य तथा अन्य विकसित जंतुओं के परिसंचरण तंत्र के मध्य में रहता है तथा पंप की तरह कार्य करता है। मानव हृदय अनैच्छिक मांसपेशियों से निर्मित शंक्वाकार रचना है। यह वक्ष गुहा में थोड़ी बाईं तरफ़ डायाफ्राम के ठीक ऊपर स्थित होता है। यह एक झिल्लीदार थैली में बंद रहता है, जिसे पेरिकार्डियम कहा जाता है। इस थैली में एक प्रकार का द्रव पाया जाता है, जो हृदय को तरल रखता है। मानव हृदय चार कोष्ठों का बना होता है। यह मांसपेशियों की एक खड़ी भित्ति से दायां तथा बायां भाग में विभक्त होता है। पुनः बायां एवं दायां भाग लगभग बीच से दो दो भाग में विभक्त होता है। ऊपर वाले भाग को क्रमशः बायां अलिंद तथा दायां अलिंद कहा जाता है। नीचे वाले भाग को क्रमशः बायां निलय तथा दायां निलय कहा जाता है।
दायां अलिंद दायां निलय में एक छिद्र के द्वारा खुलता है। इस छिद्र में त्रिलवणीय कपाट लगे होते हैं, जो सिर्फ़ निलय की ओर ही खुलते हैं। ये कपाट मांसपेशियों के कॉर्डिटेनी की सहायता से जुड़े रहते हैं। कॉर्डिटेनी कपाट को बंद करने में सहायता करती है। हृदय के दाएँ भाग में विकार युक्त रक्त तथा बाएँ भाग में ऑक्सीकृत रक्त रहता है। शरीर के ऊपरी तथा निचले भाग से क्रमशः अग्र महाशिरा और पश्च महाशिरा द्वारा विकार युक्त रक्त दायां अलिंद में प्रवेश करता है। इसी प्रकार बायां अलिंद में चार फुफ्फुसीय शिराएँ खुलती हैं। ये दोनों फुफ्फुस या फेफड़े से ऑक्सीकृत रक्त लाती हैं। दायां निलय से विकार युक्त यानी कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त फुफ्फुसीय धमनी द्वारा फेफड़े में पहुँचा दिया जाता है। फुफ्फुसीय धमनी में तीन अर्धचंद्राकार कपाट लगे होते हैं। ये कपाट रक्त को सिर्फ़ फेफड़ों की दिशा में ही प्रवाहित होने देते हैं। फुफ्फुसीय धमनी आगे चलकर दो भागों में विभक्त होकर बाएँ और दाएँ दोनों फुफ्फुसों में चले जाते हैं। बायां निलय का शुद्ध रक्त यानी ऑक्सीजन युक्त महाधमनी द्वारा शरीर की विभिन्न कोशिकाओं में पहुँचा दिया जाता है। महाधमनी भी तीन अर्धचंद्राकार कपाट द्वारा बायां निलय में खुलता है। यह कपाट हृदय की विपरीत दिशा में ही खुलता है। हृदय की क्रियाविधि। हृदय परिसंचरण तंत्र में धक्का देने वाला पंप तथा चुशूषण पंप की तरह कार्य करता है। इस क्रिया में हृदय पेशियाँ तथा साइनो आर्किकुलर नोड सहायता पहुंचाती हैं। साइनो ऑर्किकुलर नोड गति नियामक का कार्य करता है। अतः हृदय निरंतर और नियमित रूप से संकुचित और शिथिलित होता रहता है। इस प्रकार हृदय के कार्य करने में दो अवस्थाएँ आती हैं। प्रथम अवस्था को प्रकुचन कहते हैं। इसमें निलय सिकुड़ते हैं और रक्त निलय से धकेल दिया जाता है। दूसरी अवस्था को अनुशिथिलन कहते हैं। इसमें निलय फैलते हैं और अलिंद से रक्त निलय में प्रवेश करता है। साइनो ऑरिकुलर नोड द्वारा संकुचन तरंग उत्पन्न की जाती है। इसके फलस्वरूप दाएँ और बाएँ अलिंद में सिकुड़न पैदा होती है। दायां एवं बायां अलिंद से रक्त कपाट को धक्का देकर क्रमशः दायां निलय एवं बायां निलय में प्रवेश करता है। दायां निलय में विकार युक्त रक्त तथा बायां निलय में ऑक्सीकृत रक्त आता है। ठीक इसी समय विकार युक्त रक्त महाशिराओं से दायां अलिंद तथा शुद्ध रक्त फुफ्फुसीय शिराओं से बायां अलिंद में प्रवेश करता है।
अलिंदों में अब शिथिलन होने लगता है। तब संकुचन की दूसरी तरंग निलय के क्षेत्र में ऑटियोवेंट्रिकुलर नोड के द्वारा उत्पन्न होता है। ऑटियोवेंट्रिकुलर नोड को संकुचन की संवेदना साइनो ऑरिकुलर नोड द्वारा ही प्राप्त होती है। बायां निलय में संकुचन पैदा होने से महाधमनी का अर्धचंद्राकार कपाट खुल जाता है तथा द्विनलीय कपाट बंद हो जाता है। इसके फलस्वरूप रक्त अर्धचंद्राकार कपाट को धक्का देकर कोशिकाओं की ओर प्रवाहित करने लगता है। इसी प्रकार दायां निलय में संकुचन होने से फुफ्फुसीय धमनी के कपाट खुल जाते हैं। त्रिवलनीय कपाट के बंद हो जाने से रक्त वापस अलिंद में नहीं जा सकता और फुफ्फुसों की ओर प्रवाहित होने लगता है। अब निलयों में शिथिलन पैदा होने लगता है। संकुचन तरंग पुनः अलिंदों के क्षेत्र में उत्पन्न होते हैं। यही क्रिया निरंतर चलती रहती है। हृदय के संकुचन तथा शिथिलन के मिलने से हृदय स्पंद होता है। विश्राम की अवस्था में मनुष्य का हृदय एक मिनट में लगभग बहत्तर बार धड़कता। रुधिर वाहिकाएँ। रुधिर जिस नली अथवा नालिकाओं में प्रवाहित होता है, उन्हें रुधिर वाहिकाएँ कहा जाता है। रुधिर वाहिकाएँ तीन प्रकार की होती हैं। नंबर एक, धमनियाँ। ऑक्सीजन रक्त को हृदय से कोशिकाओं की ओर ले जाने वाली रक्त वाहिकाओं को धमनी कहा जाता है। इनकी भित्ति मोटी तथा तीन परतों की बनी होती है। धमनियाँ जैसे जैसे हृदय से दूर हो जाती हैं वैसे वैसे इनका व्यास कम होता जाता है। धमनियाँ शाखित एवं संकीर्ण होकर धमनिकाओं में तथा धमनिकाएँ कोशिकाओं में विभक्त हो जाती हैं। इस प्रकार शरीर में इनका जाल बन जाता है। नंबर दो, कोशिकाएँ। ये अतिसूक्ष्म एवं संकीर्ण रुधिर वाहिकाएँ हैं। इनकी भित्ति अत्यंत पतली होती है। इनमें पोषक तत्वों, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड तथा उपापचय के फलस्वरूप निर्मित अपशिष्ट पदार्थों का आदान प्रदान होता है। नंबर तीन, शिराएँ। ये ऐसी वाहिकाएँ हैं जो कोशिकाओं से कार्बन डाइऑक्साइड को हृदय में लाती हैं। इनकी भित्ति अपेक्षाकृत पतली होती है। शिराओं में कपाट पाए जाते हैं जो हृदय की ओर ही खुलते हैं। यही कारण है कि शिराओं में रक्त केवल हृदय की दिशा में ही प्रवाहित होता है। जहाँ धमनियाँ शाखित होते होते कोशिकाओं में बट जाती हैं और उत्तक से कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त करती हैं, वहीं शिराएँ बन जाती हैं। कोशिकाओं के मिलने से ये चौड़ी होती चली जाती हैं और अंत में शिराएँ बन जाती हैं।